Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे शाही मटन खोरमे की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस बनती है, आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप भी परफेक्ट रेसिपी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सकें। वीडियो देखने के बाद अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
इसके लिए एक किलो मटन बोन्स के साथ ले लेंगे। इसको अच्छा सा क्लीन करके छन्नी में डाल के एक्स्ट्रा वाटर निकाल दीजिए। दो टेबलस्पून धनिया पाउडर ले लेंगे, एक टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। मैं ये कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर ले ली हूँ, इससे कलर अच्छा सा लगेगा। आपके पास कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर नहीं है तो नॉर्मल पाउडर भी ले सकते हैं। मिर्ची पाउडर हाफ टेबल स्पून जितना डाल लीजिए। तीखा थोड़ा ज़्यादा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए। हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर,
तीन से चार टेबल स्पून दही, स्वाद अनुसार नमक, एक टेबलस्पून लेमन जूस, आठ से दस काजू, पंद्रह से अठारह बादाम ले लेंगे। बादाम का छिलका निकाल के ले लीजिए। थोड़ा सा गर्म पानी में डालेंगे तो आसानी से ये छिलका निकल जाएगा। दो टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट, ये नारियल का बुरादा ये नहीं है तो आप सूखा नारियल को ग्रेट कर लीजिए, दो टेबलस्पून जितना। इस सूखे मसाले में एक तेज पत्ता, एक दालचीनी की पीस, छः से आठ लौंग, थोड़े से काली मिर्च, हाफ टी स्पून जीरा, शाजीरा। आपके पास शाजीरा नहीं तो जीरा ले लीजिए। एक स्टार अनीस, एक बड़ी इलायची, ये ऑप्शनली है, चार से पाँच छोटी इलायची,
थोड़ी सी धनिया पत्ता, दो से तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च देख के डाल लीजिए क्योंकि लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड कर रहे हैं। ये ब्राउन ऑनियंस मैं तीन प्याज लेके बारीक काट के डीप फ्राई कर दी हूँ। ये ब्राउन ऑनियंस, ये परफेक्ट ब्राउन ऑनियंस कैसा बनाते हैं मेरे सिंपल फूड चैनल में आप देख सकते हैं, मैं लिंक लास्ट में दे दूँगी। तीन से चार टेबलस्पून ऑयल, ये मैं ब्राउन ऑनियन बना के रखी हुई है वही ऑयल ले ली हूँ। दो टेबलस्पून घी ले लेंगे। घी आप नहीं डालना चाहे तो ऑयल ही थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए, घी डालने से ही इसका टेस्ट अच्छा लगेगा। एक से डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट। अब प्रोसेस देखेंगे बनाने का।
एक मिक्सिंग बाउल लेके उसमें ये दही ऐड कर देंगे और मसाले, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ज़ीरा पाउडर, हल्दी पाउडर। यहाँ पे अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर लीजिए। मैं वो क्लिप मिस हो गई थी, डालना भूल गई थी, इसलिए माफ़ी चाहती हूँ। मैं फिर ऐड कर दी थी। नींबू का जूस ऐड कर देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ये अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अच्छा सा मिक्स करने के बाद अब ऐड कर देंगे मटन को। मटन को बोन्स के साथ ही ले लीजिए, इससे ही टेस्ट अच्छा लगेगा। अच्छा सा मिक्स कर देंगे।
ये अच्छा सा मिक्स करने के बाद ढक के एक घंटा तक मैरिनेशन होने के लिए रख देंगे। तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। एक पैन लेके गैस को ऑन कर देंगे। पैन गरम होने के बाद इसमें घी डाल देंगे एक टेबलस्पून जितना। घी मेल्ट होने के बाद बादाम पिस्ता ऐड कर देंगे। थोड़े से बादाम बचा के रख रही हूँ मैं गार्निश के लिए। ये अब काजू बादाम को हल्का सा फ्राई कर देंगे मीडियम फ्लेम पे रख के। ज़्यादा कलर चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। हल्का सा फ्राई होने के बाद गैस को ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद ये डेसिकेटेड कोकोनट नारियल का बुरादा ऐड करके फ्राई कर लेंगे। बस एक थोड़ा ही घर गरम घी में ही भून देंगे। उसके बाद हरी मिर्ची को भी ऐड कर देंगे। बस उसको भी थोड़ा सा भून देंगे। गैस को ऑफ करके देखो इसी ही ऐसा ही है डेसिकेटेड कोकोनट कलर चेंज हो गया है बिना गैस के ही। अब इसे साइड में रख देंगे थोड़ा ठंडा होने तक। अब नेक्स्ट प्रोसेस, अब एक कुकर ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। एक घंटा हो गया है, मटन मैरिनेशन हो गया है। अब एक कुकर में ऑयल डाल देंगे। ऑयल गरम होने देंगे। ऑयल गरम होने के बाद ये सूखे मसाले पूरे ऐड कर देंगे। दालचीनी, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, स्टार अनीस से पूरा हल्का सा फ्राई कर देंगे। हल्का सा फ्राई करने के बाद मैरिनेट करके रखे हुए मटन को ऐड कर देंगे। ऐड करके ये ऑयल में दो मिनट तक, दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे मटन को मीडियम फ्लेम पे रख के चलाते हुए। देखो इसी तरह फ्राई करने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे एक कप जितना पानी। ये पानी डाल के एक बार मिक्स करके ढक्कन लगा के तीन से चार विजिल्स आने तक मीडियम फ्लेम पे रख के पकाएंगे मटन पकने तक। तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। एक मिक्सर जार लेके ब्राउन ऑनियंस को ऐड कर देंगे। फ्राई करके रखे हुए काजू बादाम, ये नारियल, हरी मिर्ची को भी ऐड कर देंगे। इसमें ही धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। देखो इसी तरह ये अच्छा सा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। तीन विजिल्स आ गए ही, गैस को ऑफ कर देंगे। प्रेशर निकाल के चेक कर लेंगे मटन पका हुआ या नहीं।
ये मटन तो अच्छा सा गल गया है। आपका मटन नहीं पका हो तो और थोड़ा विजल्स रख के मटन को पकने तक पका लीजिए। अभी मटन को मैं एक पैन में निकाल रही हूँ। ये कुकर में मिक्स करने के लिए सही नहीं है, बस मटन को गलाने के लिए ही कुकर में डाली थी। ये तो मटन गल गया है। अब एक पैन में डाल के गैस को ऑन कर दूँगी। ये पानी ड्राई होने तक थोड़ा सा पका लेंगे। थोड़ा ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगा तब ऐड कर देंगे ये बना के रखे हुए बादाम, काजू, नारियल का ये पेस्ट को ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ मैं, जार में ऐड करके मिक्स करके डाल दूँगी ये पानी को। अब इसको थोड़ी देर पका लेंगे चलाते हुए, थोड़ा ड्राई होने तक। ये बचा हुआ घी ऐड कर देंगे। थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, मुझे थोड़ा कम लगा था इसलिए अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब देखो ये ऑयल भी अलग होने लगा है। मैं नमक ऐड कर रही हूँ, नमक देख के डाल लीजिए, मुझे थोड़ा कम लगा था इसलिए डाल रही हूँ। हम मैरिनेशन करने के टाइम ही मटन में नमक डाल के ही करे थे इसलिए अब एक बार चख के डाल लीजिए। ये परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। अब गैस को ऑफ कर देंगे। आप चाहे तो थोड़ा धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हैं ऊपर से।
देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है रेसिपी बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.